हेलो फ्रेंड्स, मैं रचना अमरनाथ Happy-Literature चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। So friends, in this video I am going to talk about an essay written by Roland Barthes From Work to Text. This is one of the very important topic from literary criticism and theory, so you must cover this topic. इसे मैं बहुत ही आसान तरीके से समझाऊंगी ताकि आपका पूरा होल्ड हो जाए इस टॉपिक पर, और साथ ही साथ मैंने इस वीडियो में नोट्स प्रोवाइड किया है तो आप उसे भी यूज कर सकते हैं। तो बार्थ का इस essay में जो फोकस है वो है आइडिया ऑफ TEXT. तो यहाँ पर बार्थ ने TEXT का कोई मतलब नहीं बताया कि कोई प्रॉपर डेफिनेशन है कि इसको TEXT बोलते हैं या फिर कोई मीनिंग है इसको TEXT बोलते हैं, ऐसा कुछ नहीं बताया है, बल्कि सेवन डिफरेंसेस बताए हैं बिटवीन Work एंड TEXT. और अब उन सेवन डिफरेंसेस के बेसिस पे ये रीडर पे छोड़ दिया है कि तुम खुद समझ जाओ कि TEXT क्या होता है Work के कंपैरिजन में। तो वो सेवन डिफरेंसेस को हम बाद में देखेंगे, पहले हम रफली समझ जाते हैं कि Work और TEXT में क्या डिफरेंस है। तो Work एक फिजिकल ऑब्जेक्ट है, Work को हम देख सकते हैं, किसी भी राइटर किसी भी ऑथर का जो भी Work है उसको हम देख सकते हैं, उसको अपने हाथ में ले सकते हैं, उसको फील कर सकते हैं, उसे हम क्रिएट कर सकते हैं, तो साथ ही साथ उसको हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो ये Work है। अभी एग्जाम्पल ले लो Work का, न्यूज़पेपर Work है, मैगजीन, बुक्स, फिल्म्स, ये सब क्या है, Work है। तो Work का एक फिजिकल स्पेस होता है। अगर आप लाइब्रेरी में जाएंगे, एक रैक है बुक का, उसमें सारे बुक्स रखे हुए हैं या फिर न्यूज़पेपर रखा हुआ है या फिर मैगजीन रखा हुआ है, तो उसको हम लोग कलेक्टिवली क्या कहेंगे, Work कहेंगे। और बात कहते हैं जो TEXT है वो Work से डिफरेंट होता है। तो TEXT जो है वो फिजिकल ऑब्जेक्ट नहीं है, वो एब्स्ट्रैक्ट है, वो इनफैक्ट मेटाफिजिकल है। It it is not something that we can hold in our hand. हम लोग उस TEXT को अपने हाथ में पकड़ नहीं सकते, जैसे कि किसी Work को पकड़ सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं, वैसे हम TEXT को नहीं पकड़ सकते हैं। तो TEXT is a discourse that reside within the language and this discourse has no meaning and it travel across many work. Okay, so work has a physical limit. Work के पास क्या है, एक फिजिकल लिमिट है, होता है, लेकिन TEXT के पास कोई लिमिट नहीं है। उसके जो मीनिंग है, जिस उसका जो इंटरप्रिटेशन है, उसका कोई लिमिट नहीं रहता। जो रीडर पढ़ रहा है अपने हिसाब से पढ़ रहा है, एक रीडर ऐसा समझा तो दूसरा रीडर कुछ और तरीके से समझेगा। तो वही बोल रहे हैं कि TEXT का कोई लिमिट नहीं है। एक और तरीके से समझाने की कोशिश करती हूँ। आपने एक ड्रामा सुना होगा, इनफैक्ट पढ़ा भी होगा, वेटिंग फॉर गडो, इसे लिखा है सैमुअल बेकेट ने। तो वेटिंग फॉर गडो जो है वो क्या है, Work है, लेकिन जो इसमें थीम ऑफ एग्जिस्टेंशियलिज्म है, एब्सर्डिटी है, वो क्या है, TEXT है। वैसे ही शेक्सपियर का हैमलेट ले लो, Hamlet is a work but theme of revenge is text. तो यहाँ पे मैं ये नहीं कहना चाह रही हूँ कि जो भी Work का जो थीम होता है उसे हम TEXT कह सकते हैं, बल्कि ये कह रही हूँ कि जो भी Work है उसको जो हम पढ़ते हैं, उसे जैसे हम समझते हैं, उसको इंटरप्रीट करते हैं, उसे रिलेट करते हैं, लैंग्वेज को जो हम समझने की कोशिश करते हैं, ऑथर जो लैंग्वेज के साथ खेलता है, ये सब चीजें क्या है, TEXT है। इनफैक्ट राइटर जो ऑथर होता है, जो शेक्सपियर है, जो सैमुअल बेकेट है, वो खुद TEXT है। तो कहने का मतलब ये है कि TEXT का कोई लिमिटेड मीनिंग नहीं है, डेफिनेट मीनिंग नहीं है, डेफिनेट इंटरप्रिटेशन नहीं है, वो ओपन है, जिसको जिस तरीके से समझना है वो समझे। तो आप एक लिटरेचर के स्टूडेंट हो, आपको उसी डायरेक्शन में सोचना आना चाहिए। किसी भी वर्ड का एकदम डायरेक्ट मीनिंग मत देखा करो, जैसे कि TEXT है तो आप उसे बस TEXT मत देखो, थोड़ा सा अपने थिंकिंग को अगर आप ब्रॉड करोगे तो आप समझ पाओगे कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ, इनफैक्ट बार्थ क्या कहना चाह रहा था। तो चलिए अब नोट्स के थ्रू समझते हैं। तो पहले हम इंट्रोडक्शन देखते हैं। So Barthes was French literary critic and he was known for his contribution in the field of semiotics. Semiotics means study of sign and symbol. अगर आपने Signifier Signified पढ़ा है तो ये उसी के बारे में है। तो the essay From Work to Text is one of the most anthologized essay in the study of literary theory. Anthologized मतलब कंपाइल्ड। तो जितने भी essay हैं लिटरेरी Theory में उनमें से एक ये इंपॉर्टेंट essay है। तो इस essay में बार्थ ने ये बताया है, ये आर्ग्यू किया है कि जो राइटर होते हैं, रीडर और ऑब्जर्वर, उनका जो आपस में रिलेशन है वो चेंज होता है from the moment work to text. जैसे हम Work से TEXT पर आते हैं तो राइटर, रीडर और ऑब्जर्वर का पूरा जो रिलेशन है वो चेंज हो जाता है। अब ये कैसे चेंज होता है? जब हम किसी राइटर के Work को देखेंगे और Work में उसने क्या प्रोड्यूस किया है, क्या लिखा है, उस TEXT को समझेंगे, एनालाइज करेंगे, तो हमारा जो राइटर को लेके जो थिंकिंग है वो चेंज हो जाता है। जो सेवन डिफरेंसेस बार्थ ने प्रपोज किया, जिसके बेसिस पे हमको ये समझना है कि Work क्या होता है, TEXT क्या होता है, तो वो डिफरेंसेस है method, genre, sign, plurality, filiation, reading and pleasure. तो Barthes begin the essay with the argument that the literary text is intertextual in nature. Literary text क्या है? वो intertextual है और उसमें जो आइडियाज मिलते हैं उसका सोर्स किसी दूसरे नॉलेज से रिलेटेड रहता है, दूसरे एक्सपीरियंस से रिलेटेड रहता है। मतलब कोई भी TEXT जो है वो प्रीवियस कोई भी कभी TEXT लिखा गया होगा उससे कनेक्टेड रहता है। तो अगर रीडर को इंटरटेक्सचुअलिटी का अवेयरनेस है, उसके बारे में उसे पता है, तो वो कोई भी TEXT को, कोई भी लिटरेरी TEXT को अच्छे से कॉम्प्रीहेंड कर सकता है, उसे अच्छे से समझ सकता है। Okay, now let's see the first proposition through which we can differentiate between work and text, and that is method. Method here means the process, the process through which text come to us, work come to us, process through which we understand the work, we understand the text. So, so methodologically work received by reader as composite, means as whole. तो रीडर के पास Work कंप्लीट तरीके से रिसीव होता है, जिसे वो हाथ में होल्ड कर सकता है। वो चाहे बुक के फॉर्म में हो, पेपर के फॉर्म में हो, मैगजीन के फॉर्म में हो, किसी भी फॉर्म में हो सकता है। अब उस बुक में बहुत सारे कैरेक्टर्स है, उसमें बहुत सारे TEXT है, फॉन्ट है, कलर है, पिक्चर्स है, कवर है, सब कुछ है। तो ये सब कुछ इन टोटल क्या बोलते हैं हम? Work. तो रीडर को Work इस तरीके से रिसीव होता है, उसका मेथड क्या है? कंप्लीट वे में रिसीव होना। So when work received by reader it makes sense to the reader in its totality. लेकिन वही जब रीडर TEXT को अप्रोच करता है तो उसे कोई फिक्स्ड चीज, मतलब कोई डेफिनेट चीज नहीं मिलेगा, डेफिनेट मीनिंग नहीं मिलेगा।
जब क्योंकि TEXT उसको डायलॉग फॉर्म में मिलता है जिसमें जो मीनिंग है वो कंटिन्यूअसली बनता रहता है, समझते रहते हैं रीडर्स, पढ़ते रहेंगे, समझते रहेंगे, दूसरा रीडर उसको पढ़ेगा, उसको अलग तरीके से समझेगा। तो जो TEXT में जो मीनिंग होता है, इसका इंटरप्रिटेशन रहता है, वो इवॉल्व होता रहता है। So method become different when we approach the same literature either as work और text. The same piece of literature either becomes organic or dialogic, depending upon the method that we use to interpret the text. The work is held in the hand, the text is held in language. It exists only as discourse. Discourse means dialogue, discourse means language. The next point here is genre. So again we can distinguish work and text in relation to genre. So what is genre? Genre is a special characteristic of any work. And what are these characteristics? Like fiction, drama, poetry, non-fiction, horror, historical, all these category comes under genre. तो यहाँ पे पॉइंट ये है कि जो Work है वो हमेशा से, मतलब ट्रेडिशनली वो क्लासीफाई हुआ है जॉनरा के बेसिस पे, लेकिन वही चीज़ हम TEXT के साथ नहीं कर सकते। TEXT को हम जॉनरा के बेसिस पे क्लासीफाई नहीं कर सकते, उसको नहीं समझ सकते, क्योंकि TEXT पैराडॉक्सिकल होता है, मतलब कि एक ही चीज़ के डिफरेंट मीनिंग हो सकते हैं, अपोजिट मीनिंग हो सकते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल ले लो, किसी प्ले में ये दिखाया गया कि पनिशमेंट का मतलब होता है किसी को मारना, जिसने भी गलती की उसे मारो, उसे कमरे में बंद कर दो। तो कहीं ये भी दिखा सकते हैं कि पनिशमेंट में गलती करने वाले इंसान को माफ कर दो, उसे इग्नोर कर दो, उसे कुछ मत कहो, तो ये भी एक तरीके का पनिशमेंट हुआ। So actually what Barthes wanted to say that text is not confined within the limit of genre. Then next point is sign. अब हमको ये देखना है कि साइन के बेसिस पे Work और TEXT कैसे डिफरेंट है, कैसे एक दूसरे से अलग है। तो साइन क्या होता है? Signifier और Signified. Signifier क्या है? Signifier कोई भी वर्ड, कोई भी नाम, उसको हम क्या बोलते हैं? Signifier. अब उससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट होता है, मीनिंग होता है, उसको क्या बोलते हैं? Signified. एक एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि वर्ड है शेक्सपियर, नाम है शेक्सपियर। अब शेक्सपियर क्या है? Signifier है, इसे हम Signifier कहेंगे। अब शेक्सपियर से रिलेटेड जो भी चीज आपको पता है तो वो क्या होगा? Signified, कि वो एक ड्रामेटिस्ट है, एक पोएट है, प्ले राइट है, उसके, अ, हैमलेट उसका एक प्ले का नाम है, मैकबेथ, फिर, अ, रोमियो जूलियट, मतलब शेक्सपियर से रिलेटेड जो भी चीज, जो भी कॉन्सेप्ट आपको पता है वो किसके अंदर आएगा? Signified के अंदर। और जो ये वर्ड है, नाम जो है, उसको क्या बोलते हैं? Signifier. तो बार्थ क्या कह रहे हैं कि जो Work होता है वो Signified पे आकर बंद हो जाता है, खत्म हो जाता है, क्लोज हो जाता है। जैसे एक Work है हैमलेट, तो हैमलेट क्या है? Signifier. अब ये Signified पे आके कैसे खत्म होगा, इसके हम ऑथर के बारे में जान जाएंगे, कैरेक्टर्स के बारे में जान जाएंगे, थीम्स के बारे में, प्लॉट्स, नैरेटिव स्टाइल, इसके अलावा और क्या है? कुछ नहीं। तो यहाँ पे Work जो है वो बंद हो जाता है। लेकिन TEXT के साथ ऐसा नहीं होता, लैंग्वेज के साथ ऐसा नहीं होता, क्योंकि लैंग्वेज का जो इंटरप्रिटेशन है वो बहुत ही ओपन रहता है, वो इवॉल्व होता रहता है। अब मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ, इसे हम नोट्स के थ्रू समझते हैं। The literature conceived as a text can be interpreted the way of language Sign is interpreted, which means a sign equals to signifier and signified. Signifier क्या है? Word है, और signified क्या है? Concept है, meaning of that word. The relationship between the signifier and signified is arbitrary and conventional. Arbitrary मतलब जिसका कोई वैलिड रीजन ना हो। तो वर्ड का जो भी कुछ मीनिंग होता है ना, उसके पीछे कोई लॉजिक, कोई रीजन नहीं होता, बस वो इसलिए हम लोग उस मीनिंग से उसको रिलेट करते हैं क्योंकि जो यूजर कम्युनिटी होती है, मतलब जो लैंग्वेज को यूज करते हैं, वो शुरू से उसी वर्ड को उसी मीनिंग से रिलेट करते आ रहे हैं। अगर किसी भी पर्टिकुलर वर्ड को हम दूसरा मीनिंग दे दे और फिर यूजर कम्युनिटी उसको यूज करने लगे, उसको स्टैंडर्डाइज कर दे, फिर उस वर्ड का दूसरा मीनिंग बन जाएगा। So if the user community gives another meaning to the word, that meaning will become the meaning of the word. This principle can be amplified to understand the meanings of the text. अब बाकी के नोट्स को रीड करेंगे तो आपको एकदम और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Then next point is plurality. So text has a plural meaning and work has a singular meaning. तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि Work का एक सिंगल मीनिंग होता है और TEXT के बहुत सारे मीनिंग होते हैं। इनफैक्ट Work का जो इंटरप्रिटेशन होता है वो लिमिटेड रहता है, वो क्लोज रहता है। इसका कहने का मतलब ये है। और TEXT का इंटरप्रिटेशन ओपन रहता है। So in every context text can creates its own meaning. तो फ्रेंड्स, अगर आपको अब तक का वीडियो अच्छा लगा है, अगर आपको अच्छे से समझ में आ रहा है तो प्लीज़ मुझे फीडबैक दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Next point is filiation. Filiation मतलब कोई भी चीज़ जो किसी चीज़ से डिराइव होता है, डिसेंड होता है। तो Work जो होता है वो किसी ना किसी से कनेक्टेड रहता है, it is derived from something. But जो TEXT होता है वो इंडिपेंडेंट होता है। तो work is studied in relation to the society, history, author, but text is independent of author affiliation. Then sixth point of differentiation is reading. So the work is consumed by the reader in the sense that the reader passively receives the meaning that literature supposedly give. मतलब रीडर जब Work को कंज्यूम करता है, जब Work किसी Work को देखता है तो वो उतना ही मीनिंग समझ पाता है जो एक लिटरेचर उसको समझाना चाहता है, उसका खुद का कुछ एनालिसिस नहीं रहता। लेकिन जब रीडर TEXT को इंडिपेंडेंटली इंटरप्रेट करता है तो वो क्रिटिकली उसमें इंगेज हो जाता है, उसके सही गलत सारी चीजों को समझने लगता है, मतलब एक्टिवली इन्वॉल्व हो जाता है उसमें। इनफैक्ट रीडर एक को ऑथर बन जाता है। Now let's see the final distinction between the work and text. So work gives us pleasure, but it is a pleasure of consumption. किसी भी Work को हम देखते हैं तो हमको उससे क्या मिलता है? प्लेजर मिलता है। जैसे कि हमारा, अ, शेक्सपियर फेवरेट है तो उसके Work को देख के हमको अच्छा लगता है। लेकिन बात बोलते हैं कि ये जो प्लेजर है Work के साथ जो हमें मिलता है वो एक सेपरेशन भी लाता है। सेपरेशन किस सेंस में? कि हम किसी भी राइटर का जब Work पढ़ते हैं या फिर कोई फिल्म देखते हैं तो हमारे अंदर एक ये थिंकिंग आती है कि ये चीज़ हम नहीं कर सकते, ये चीज़ को हम नहीं क्रिएट कर सकते।
तो ये एक सेपरेशन लाता है। But on the other hand text gives us pleasure but without separation, because when we read anything, when we read the text, so the idea, the concept which we already have in our mind get interchanged with the things which we are reading. So in short, we get involved in continuously meaning making process. So text always interact while reading as it transcend from the limit of written form. तो फ्रेंड्स, जब भी कुछ हम रीड करते हैं या फिर कोई मूवी देखते हैं तो जो चीज़ हमें सोचने पे मजबूर करता है, सोचना अलाउ करता है या फिर क्वेश्चन करना अलाउ करता है, तो उसी को हम TEXT कहते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। मैं कब से बोले जा रही हूँ, तो अब आप बोलिए आपको समझ में आया या नहीं, प्लीज़ मुझे फीडबैक दीजिए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करना ना भूलिए, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। बाय।